Hello everyone and welcome to our YouTube channel. जैसा कि मैंने आपको बताया था, हम indian geography जो है पढ़ रहे हैं, वो भी किसके लिए, Indian Army के लिए। जो आपके ट्वेल्थ बेसिस पे आपके एग्ज़ाम्स होते हैं उनके लिए ये वीडियो होने वाली है। जो ग्रेजुएशन लेवल है उसके लिए ये वीडियो नहीं है। अगर आप टेंथ या ट्वेल्थ पास कोई भी एग्ज़ाम हो, जैसे कि Jkssb, Ssc, Indian Army, यहाँ पे इंडियन नेवी, एयरफोर्स, कोई भी ऐसा एग्ज़ाम जो ट्वेल्थ बेस या टेंथ बेस पे हो उसके लिए ये वीडियो होने वाली है। इस वीडियो के माध्यम से हम क्या पढ़ने वाले हैं वो भी मैं आपको बता देता हूँ। हमने पहले लेक्चर में पढ़ा था, उसमें हमने जो है क्रॉप्स के बारे में ही पढ़ा था, बट वहाँ पे हमने वर्ल्ड वाइड उनको पहचाना था, जो कि यहाँ पे आपके वीट, राइस, जो भी आपके कंजप्शन वगैरह जो भी क्रॉप्स हमने देखी थी, वो अगर आपने वीडियो नहीं देखी है उसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से आप उसे चेकआउट कर देना। यहाँ पे और उस वीडियो को ज़रूर से देखना, उससे ही आपको ये वीडियो समझ आएगी, पहले उसे जाकर देखना। आज हम क्या डिस्कस करने वाले हैं, आज हम फिर से यहाँ पे Non Food Crops और Cash crops डिस्कस करने वाले हैं। यहाँ पे Production of crops in India के बारे में जानने वाले हैं और ये जो टॉपिक है आपका indian geography से आता है। तो चलिए सीधा मैं लेके चलता हूँ पेज की तरफ। सो हम आज क्या पढ़ने वाले हैं, Non Food Crops और Cash crops. इसका यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मैं आपको पूरा दिखा देता हूँ आज हमने क्या पढ़ना है। यहाँ पे मैं आपको शो कर रहा पा रहा हूँ। यहाँ पे देखिए हमने ये ये पढ़ना है, जैसे कि आपका कैश्यू हो गए, शुगर कैन, टी, कॉफ़ी, तो इसके बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए हम यहाँ पे शुरू कर देते हैं। यहाँ पे सबसे पहला जो आपका शुगर कैन है, शुगर कैन बोले तो गन्ना, जो गन्ने का रस होता है या गन्ना जिसको बोलते हैं, उसकी भी खेती की जाती है, आपको ये भी पता होना चाहिए। ये कहाँ पे, हम India में ही आज पढ़ने वाले हैं, हम वर्ल्ड वाइड इनको कंपैरिजन नहीं करने वाले हैं, बल्कि India में मेनली जिन स्टेट्स में ये ग्रो होता है उनके बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। It is grown nearly in all states, मतलब ये सभी स्टेट्स में उगाया जाता है, बट फिर भी यहाँ पे ज़्यादातर जो है यूपी में, महाराष्ट्र, तमिलनाडु, बिहार एंड आंध्र प्रदेश और लास्ट पे तेलंगाना। यहाँ पे ये सबसे ज़्यादा जो है इसकी ग्रोथ मतलब ग्रोन उगाया जाता है। यहाँ पे हम टी की बात करें, मैंने लास्ट वीडियो में आपको क्या बताया था, टी का नंबर वन पे हम यहाँ पे प्रोडक्शन करते हैं वर्ल्ड वाइड में, तो हम यहाँ पे टी के बारे में भी पढ़ने वाले हैं। और टी का आपको पता होना चाहिए, इसे उगाया जाता है। It is mainly grown in Assam, जहाँ पे आपको पता होगा आज ये वीडियो जो है रिकॉर्ड कर रहा हूँ मैं, तो सताईस तारीख को रिकॉर्ड कर रहा हूँ, और आसाम में आज बहुत ही ज़्यादा बाढ़, आपने देखा भी होगा न्यूज़ में, आसाम में बहुत ही ज़्यादा बाढ़ आ चल रही है। वेस्ट बंगाल, नीलगिरीज, केरला, देहरादून, उत्तरांचल और देहरादून, उत्तरांचल and Kangra valley. At present India supplies, देखिए यहाँ पे लिखा भी है, more than forty percent of world wide trade करता है India जो है टी का।
कितना? फोर्टी परसेंट वर्ल्ड वाइड, वो भी हंड्रेड में से फोर्टी परसेंट India ही करता है, वो भी टी का। अब कैश्यू नट की बात करते हैं हम, मेनली कहाँ पे ग्राउंड होता है? केरला, महाराष्ट्र, गोवा, आंध्र प्रदेश। यहाँ पे अब हम बात करते हैं कॉफ़ी की। आपको पता ही होगा क्योंकि देखिए सबसे ज़्यादा कंजप्शन देखिए पानी के बाद अगर India में किसी का होता है वो टी है, और यहाँ पे कॉफ़ी का उतना यहाँ पे ट्रेंड मतलब नहीं है, इतना कंजप्शन इसका नहीं होता है। कॉफ़ी कहाँ पे ग्रोन होता है? कर्नाटका, तमिलनाडु एंड केरला। यहाँ पे हम सिंपल स्टेट्स के साथ कंपैरिजन करेंगे, बाकी कुछ भी नहीं करने वाले हैं हम। यहाँ पे अब हम बात करते हैं ग्राउंड नट की, तो देखिए गुजरात, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, तेलंगाना, महाराष्ट्र एंड मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा जो है ग्राउंड नट उगाई जाती है। सैफरॉन यानी केसर, जो कि आपको पता होगा किश्तवाड़ में भी उगाया जाता है। मान लीजिए जम्मू कश्मीर, और जम्मू कश्मीर में भी अगर हम बात करें तो किश्तवाड़, किश्तवाड़ में ये सबसे ज़्यादा ग्राउंड किया जाता है। यहाँ पे हम टोबैको की बात करें, टोबैको जो है मेनली प्रोड्यूस होता है Andhra Pradesh, Bihar, UP, Tamil Nadu, Karnataka, West Bengal, Maharashtra, Gujarat and in some parts of Punjab, यानी कुछ हिस्सों के, पंजाब के कुछ हिस्सों में भी तंबाकू उगाया जाता है। अब हम बात करते हैं तो यहाँ पे कॉटन की, जो कॉटन आपको पता ही होगा India rank second in the world, ये मैंने आपको बताया भी था। कॉटन में जो है India सेकंड पे है, ये मैंने पिछले वीडियो में बताया था, उसमें आप ज़रूर उसे चेकआउट करना। यहाँ पे India rank second in the world with regard to the cotton production. यहाँ पे मेनली स्टेट्स कौन सी हैं जो ग्राउंड करती हैं, प्रोड्यूस करती हैं कॉटन को? Maharashtra, Gujarat, Madhya Pradesh, Tamil Nadu, Andhra Pradesh are chief producer, मतलब सबसे ज़्यादा यहाँ पे उगाया जाता है इन स्टेट्स में। अब जूट की बात करते हैं हम, चीफली ग्राउंड कहाँ पे? West Bengal, Assam, Bihar, Odisha and some parts of UP. India is almost self sufficient in the production of raw jute. इसका मतलब क्या है मैं बता देता हूँ। सबसे पहले ज़्यादातर कहाँ पे ग्राउंड होता है ये हमारे पास जूट? वेस्ट बंगाल में, आसाम में, Bihar, Odisha and some parts of UP, यानी कुछ हिस्सों के, उत्तर प्रदेश के कुछ हिस्सों में भी उगाया जाता है जूट। और India जो है ऑलमोस्ट सेल्फ सफिशिएंट है किसके? प्रोडक्शन ऑफ रॉ जूट के लिए। अब हम बात करते हैं rubber की। rubber जो है मेनली ग्रोन होता है Kerala, Tamil Nadu, Karnataka, Kerala produces 95% percent of rubber in India. देखिए सबसे ज़्यादा उगाया कहाँ पे जाता है rubber? केरला, तमिलनाडु, कर्नाटका। और केरला जो है, केरला यानी केरला का लिटरेसी रेट भी आपको पता होगा सबसे ज़्यादा हाई है। केरला में आपको क्या है 95 परसेंट, कितना 95 परसेंट का जो यहाँ पे India का मतलब rubber केरला में ही उगाया जाता है, 95 परसेंट। अब हम बात करते हैं सिल्क की।
सिल्क की बात करते हैं हम यहाँ पे, सिल्क जो है in India silk is produced in Karnataka, West Bengal, Bihar, Assam and Kashmir में भी आपको सिल्क की प्रोडक्शन देखने को मिलेगी। और यहाँ पे देखिए कश्मीर में भी आपको देखने को मिलेगी। अब बहुत सारे स्टूडेंट्स ये सोच रहे होंगे सर वेस्ट बंगाल बहुत टाइम बहुत बार आया वेस्ट बंगाल, वेस्ट बंगाल। आपको पता ही होगा अंग्रेज़ जो हैं हमारे यहाँ पे ब्रिटिशर जो रूल किया था उन्होंने यहाँ पे सबसे ज़्यादा बोला जाता है कि वह यहाँ पे वेस्ट बंगाल में सबसे ज़्यादा उन्होंने लूटा था, क्योंकि वहाँ पे ज़्यादा खदान थी। मतलब वहाँ पे आपको देखिए वेस्ट बंगाल में आपको सिल्क देखने को मिल रहा है। अभी मैंने ऊपर भी पढ़ा था जूट भी आपको वेस्ट बंगाल में देखने को मिला है। यहाँ पे मोस्टली जो है आपको वेस्ट बंगाल, देखिए टोबैको वेस्ट बंगाल में, यहाँ पे मैक्सिमम चीज़ें आपको वेस्ट बंगाल में देखने को मिलेंगी। इसलिए अंग्रेज़ों ने वेस्ट बंगाल को लूटा था क्योंकि वहाँ पे सबसे ज़्यादा पैदावार थी। आपको देखिए वो ट्रेड करने आए थे तभी उन्होंने लूट लूट के India को लूट ही दिया था। सो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम क्या डिस्कस करने वाले हैं वो भी मैं आपको बता देता हूँ। मिनरल्स हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। और अगर आपके पास कोई और टॉपिक सजेस्ट करने के लिए है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में यहाँ पे नीचे कमेंट में ज़रूर अपना कमेंट ड्रॉप करें ताकि मैं उसके ऊपर नई वीडियो लेके आऊँ। So friends thanks for watching.